दोस्तों नमस्कार, मैं Sarita Jha एक बार फिर से आप सबों का स्वागत करती हूँ अपने इस YouTube channel पे। और बहुत खुशी होती है मुझे ये देख के कि मेरे जो वीडियोस हैं वो लोगों की मदद कर पा रहे हैं, आपको हेल्प कर पा रहे हैं, क्योंकि मेरे पास बहुत सारे कॉल्स आते हैं और कई सारे लोग कमेंट करते हैं कि मैम फलानी टॉपिक पे वीडियो बनाएं। So I am so grateful कि चलिए मैं आप लोगों के किसी काम आ रही हूँ। धन्यवाद, शुक्रिया, गॉड का शुक्रिया। सो, दोस्तों आज का जो वीडियो है ये एक बहुत ही खास वीडियो है जहां मैं आपसे बातें करने आई हूं कि ORIFLAME में ये तीन महीने क्यों इतने इंपॉर्टेंट है। दोस्तों अगर ORIFLAME BUSINESS की बात की जाए, क्यों ORIFLAME BUSINESS को मैंने चुना, क्यों मैं इसके ऊपर इतने वीडियोस बनाती हूँ, क्यों मैं आपसे इतनी बातें करती हूँ। सो, समझने की बात यह है कि हम जो औरतें होती हैं, खासकर मैं औरतों की बात करूंगी, because main की एक मेंटेलिटी पहले से फिक्स होती है, पढ़ना है, जॉब करना है, और हम लड़कियां, हम वुमेन जो होती हैं, आप चाहे कितने भी डिसाइडेड हो कि पढ़ने के बाद आप क्या बनोगे, सो वो सारे के सारे जो सपने हैं वो हमारे धरे के धरे रह जाते हैं। Because after marriage हमारी जो पहली प्रायोरिटी होती है ना, वो होती है हमारी फैमिली, हमारे बच्चे, हमारे इन लॉज। और uh, मैं अग्री करती हूँ, मैं नहीं कहती कि यस हमें बहुत एम्बिशियस होना चाहिए और सब कुछ छोड़ करके अपना करियर देखना चाहिए, अब मैं भी इसके पक्ष में नहीं हूँ। सो यस, अब देखना है कि ठीक है फैमिली तो देखनी चाहिए, एज अ वुमेन हम एक सृष्टि करता होते हैं, सो, हमें परिवार भी चलाना है, अपना अपनी फैमिली को भी देखना है, लेकिन what about me, मेरा क्या? तो क्या मैं सिर्फ परिवार ही देखती रहूं? Not possible. मैं अग्री नहीं करती कि आपको सिर्फ अपने परिवार को देखना चाहिए, सिर्फ अपने बच्चों पे ध्यान देना चाहिए, और जब बच्चे बड़े हो जाए तो फिर बच्चे ही आपको कहें कि मम्मा आप तो कुछ समझते ही नहीं हो, हस्बैंड कहे कि भाई अरे तुम लोगों को क्या पता है, राइट। तो ये जो लैंग्वेजेस होते हैं ना, ये काफी हर्ट करने वाले होते हैं, और that's why मैं चाहती हूँ हर लेडी हर लेडी को अपना वजूद जरूर बनाना चाहिए। और कहते हैं, मैं हमेशा मानती हूँ कि पैसा बोलता है, पैसा जो है वो सबसे बड़ी ताकत होता है। अगर देखा जाए तो बहुत कम वुमेन है जो डिसीजन लेने की अधिकारी होती है। सो, आपको अपनी जिंदगी में डिसीजंस लेने के अधिकार भी नहीं होते, because decisions वही ले सकता है जो ऑर्डर होता है, और हम तो ऑर्डर्स होते ही नहीं है, राइट right? मैं अपनी बात नहीं कर रही, मैं पिछले 18 सालों से अर्निंग कर रही हूँ। सो that's why, because 18 साल पहले जो मेरी जिंदगी थी तब की जिंदगी और आज जब मैं अर्न कर रही हूँ तब की जिंदगी, जमीन आसमान का फर्क है। और मैं इसीलिए मानती हूँ कि देखो, बच्चे भी आपकी रिस्पेक्ट तभी करते हैं जब आप अर्न करते हैं। इसको गलत सेंस में नहीं लेना है, कहने का मतलब है कि जब आप अर्नर होते हो ना तो बच्चे भी प्राउड करते हैं आप पे। फिर वो ये नहीं कहते कि मम्मा तुम्हें क्या समझ में आता है, फिर उनको लगता है कि नहीं नहीं नहीं, मम्मा भी कुछ है। सो, ये एक बहुत ही दिल से निकली हुई बात थी जो मैंने बस यूं ही बोल डाली। लेकिन मेरा जो मकसद है आपको ORIFLAME बताना, इस अपॉर्चुनिटी के बारे में शेयर करना, उसके पीछे मकसद क्या है? क्योंकि हम औरतें क्या कर सकती हैं? आप बहुत पढ़े लिखे हो, लेकिन क्या नाइन टू फाइव की जॉब हमारे लिए पॉसिबल होती है? और अगर हम कर भी लेते हैं तो क्या वाकई हम वो जी पा रहे होते हैं जो करना हमें अच्छा लगता है? मैं कई ऐसे लोगों से मिल चुकी हूँ जो जॉब में तो हैं, जो पैसे अच्छे कमा रही हैं, लेकिन क्या उनको वो जो काम वो कर रहे हैं, क्या वो करना उन्हें अच्छा लगता है? Not at all, right? So uh, कई बार मैं टीचर्स से मिली हूँ तो टीचर्स का कहना होता है कि नहीं नहीं अब देखो ये तो मजबूरी है, स्कूल जाना पड़ता है, लेकिन LIFE बहुत हेक्टिक हो जाती है, सो हम लोग खुद के लिए ना समय नहीं निकाल पाते। तो सॉल्यूशन क्या है <clears throat> कि हम खुद को भी देख पाए, अपनी फैमिली को भी मैनेज कर पाए। अगर हम कोई BUSINESS शुरू करते हैं तो BUSINESS शुरू करने का मतलब होता है लाखों लाख की इन्वेस्टमेंट, स्पेस, समय देना जाकर के वहां पे। अब हर लेडी तो इतनी टैलेंटेड है नहीं कि भाई आपने ऑनलाइन डिजिटल काम शुरू कर लिया, हर लेडी से हर लेडी के लिए पॉसिबल नहीं होता, राइट right? तो ऐसे में ये डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री आपको एक मौका देती है कि you can start your own startup. आप घर से अपना काम शुरू कर सकती हैं, अपनी फ्रेंड्स के साथ बातें करके आप BUSINESS को बना सकती हैं, अपनी पड़ोस वाली भाभी से बातें कर सकती हैं, आप फेसबुक पे फ्रेंड्स बना सकते हो और उनके साथ आप ORIFLAME की अपॉर्चुनिटी शेयर कर सकते हो। सवाल है कि अपॉर्चुनिटी क्या है? अपॉर्चुनिटी है आपको अपनी दुकान बदलनी है। हम सब कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ खरीदते हैं। लिपस्टिक मैंने भी लगाई है, आप भी लगाते हो, काजल मैंने भी लगाया है, आप भी लगाते हो, शैम्पू मैंने भी लगाया है, आप भी लगाते हो, हेल्थ के प्रोडक्ट हम भी यूज करते हैं। इन्हीं चीजों की शॉपिंग जब हम कहीं और से नहीं करके, लैक्मे, रेवलॉन, इन चीजों से नहीं लेकर के जब हम अपनी दुकान बदल लेते हैं और ORIFLAME के साथ शॉपिंग करना शुरू करते हैं, तो आपके पास अवसरों की दुनिया खुल जाती है। बहुत सारी अपॉर्चुनिटी आपके पास खुलती है। और अब बात आती है चॉइस की, व्हाट यू वांट, आप क्या चाहती हैं। गौर करो कि क्या कभी जिंदगी में किसी ने आपसे पूछा है एक्चुअली आप क्या चाहते हो? हम सभी दिन भर अपने बच्चों से पूछते हैं, बेटे आज क्या खाना बनाए, हस्बैंड से पूछते हैं क्या तबीयत ठीक है ना। बट कभी गौर किया है कि कभी आप अपने इन लॉज से बातें करते हो, सबका ध्यान रखते हो, पर कभी ये सोचा है कि आपके दिल और दिमाग का ध्यान कौन रखता है? शायद बहुत कम ऐसी विमेन हैं जिनके हस्बैंड उनका बहुत ज्यादा ध्यान रखते हैं, बिकॉज वो भी क्या करेंगे, जो हस्बैंड काम पे लगा हुआ है, उसके पास काम का इतना प्रेशर है, तो वो क्या आपका ध्यान रखेगा, ठीक है, तो पॉसिबल नहीं हो पाता। और यही सब कुछ जो ऐसे रीजंस हैं जिस वजह से औरतें एक उम्र के बाद डिप्रेशन का शिकार होती हैं, उन्हें LIFE अच्छा नहीं लगता। सो दैट्स वाई मैं हमेशा ये मानती हूँ कि जब तक एक वुमेन खुद खुश नहीं रहेगी वो अपने परिवार को खुश नहीं रख सकती। सो, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए कि आपकी खुशी किसमें है, क्या करना आपको अच्छा लगता है।
Right? So that's why मैं हर किसी को कहती हूँ, हर किसी से पूछती हूँ, आपको क्या करना अच्छा लगता है, जिंदगी कैसी चाहती है, क्या चाहती हैं कि आपकी LIFE में क्या क्या चीजें हो, आने वाले पांच सालों के बाद आप कहाँ जाना चाहती हैं। तो देखो, आपके हस्बैंड के पास चाहे कितना भी पैसा हो, लेकिन उस पैसे की अधिकारी आप नहीं होती। आप वो पैसे खर्च कर सकती हैं, लेकिन हिसाब देने के बाद आप उस पैसे को अपने हिसाब से खर्च नहीं कर सकती। सो that's why बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि हमारे पास खुद की एक अर्निंग हो जिसे आप अपने हिसाब से चला पाए। इमेजिन कीजिए कि आपके पास, आपके, अब सोचो कि आपके घर में एक गाड़ी है, आपको मार्केट जाना है या किटी पार्टी में जाना है, हस्बैंड को भी अर्जेंट है, अभी निकलना है, कौन जाएगा? क्या आपको वो गाड़ी मिलेगी? नॉर्मली नहीं, क्योंकि हस्बैंड का काम इंपॉर्टेंट है और होना भी चाहिए, क्योंकि आप तो पार्टी मनाने जा रहे हो, तो भाई आप मैनेज कर लो। तो अब सोचो कि यहीं पे अगर आपकी खुद की एक कार होती तो, जिसको आप खुद ड्राइव कर रही होती, कितना फर्क होता है इन चीजों में। सो, खुद की एक इनकम, खुद का एक, खुद की एक गाड़ी जिसे आप ड्राइव करें। दोस्तों, मैं ये सारी बातें इसलिए कर रही हूँ क्योंकि मेरे कुछ ऐसे ही सपने थे, यही चीजें थी जिसने मेरे अंदर एक वो पैदा किया, ये सपना पैदा किया कि काश मेरे पास एक कार हो जिसे मैं खुद ड्राइव कर सकूं, काश मेरे पास इतनी इनकम हो कि मेरी जो ख्वाहिशें हैं उसको कल पे ना टालूं, अपने बच्चों को बेहतर LIFE दे सकूं, परिवार के लिए खुशियां खरीद सकूं। That's why I am here. So आपको सबसे पहले ये समझना है कि आप यहाँ पे क्यों हैं। जब आपका वाई सेलेक्ट हो जाता है कि आप यहाँ पे क्यों हैं, तब आप इस BUSINESS को कर पाओगे। और खासकर आज जो मैं बातें करूंगी, नॉर्मली ORIFLAME का BUSINESS किसी भी महीने में आप शुरू करो, ये तो अपॉर्चुनिटी की दुनिया है जहां पे आप बेहतरीन क्वालिटी के प्रोडक्ट्स खरीदने का मौका मिलता है आपको, शॉपिंग के ऊपर गिफ्ट्स लेने का मौका, शॉपिंग के ऊपर डिस्काउंट पाने का मौका, मंथली इनकम पाने का मौका मिलता है, एक्स्ट्रा बोनसेस, कैश अवार्ड पाने का मौका, ड्रीम प्रोग्राम का हिस्सा आप होते हैं, देश विदेश घूमने का सपना आप पूरा कर सकते हैं। तो हर वो चीज के अवसर खुल जाते हैं जो एक्चुअली हम जिंदगी में चाहते हैं। देखा जाए तो हमारे जो वांट्स होते हैं, हम क्या क्या चाहते हैं LIFE में। काश कि मेरा घर ऐसा हो, काश मेरे पास ये वाली गाड़ी हो, काश मैं अपने बच्चों को बढ़िया एजुकेशन दे पाऊं, काश कि मैं भी साल में फॉरेन ट्रिप जा पाऊं, काश मैं अपने हस्बैंड को कार गिफ्ट कर सकूं, काश मैं अपने हस्बैंड को फलानी चीजें गिफ्ट कर सकूं, राइट। तो देखा जाए तो एक अच्छी लाइफस्टाइल, लग्जूरियस लाइफस्टाइल, सुख शांति, घूमना फिरना, अमूमन यही हमारा सपना होता है। और कई लोगों का सपना होता है कि मैं लोगों की मदद कर पाऊं। लाइक इस सपने में मैं भी शामिल हूँ, ये मेरा बहुत बड़ा सपना है। So empowering lives and fulfilling dreams, that is my passion as well as my profession. So that's why आपको ढूंढना है कि आप यहाँ क्यों हैं, क्या सपने हैं आपके। तो सबसे पहले अपने सपने को ढूंढिए कि आप ORIFLAME से क्या पाना चाहती हैं, क्या खुद का घर लेना चाहती हैं या महीने की पचास हजार की इनकम, एक लाख की इनकम, आप बहुत सारा कैश अवार्ड चाहती हैं, यस, फॉरेन ट्रैवल करना चाहती हैं, पार्टीज करना चाहती हैं। कई सारे वुमेन कहती है मैम मैं जिंदगी खुल के जीना चाहती हूँ। तो अगर आप भी जिंदगी खुल के जीना चाहती हैं, जहां पे खुल के जीने का मतलब बहुत पॉजिटिव है, सो खुल के अगर आप भी अपनी LIFE जीना चाहती हैं जहां कोई रोक ना हो, ना कोई टोक हो, सो एक ये एक वुमेन्स वर्ल्ड है। ORIFLAME औरतों की एक बड़ी खूबसूरत दुनिया है, और मैं ये कहूंगी औरतों की नहीं, अमीर औरतों की दुनिया है, राइट right? जब मैं फर्स्ट टाइम इसके कॉन्फ्रेंस में गई थी तो मैंने ये महसूस किया कि this is not an opportunity to start your own startup, बल्कि ये एक ऐसी अपॉर्चुनिटी है जहां कोई भी साधारण से साधारण इंसान इस अपॉर्चुनिटी का हाथ पकड़ के अपनी जिंदगी को असाधारण बना सकता है, अपने सपनों को फुलफिल कर सकता है। दैट अगर लोग कर रहे हैं, why not me? एक बेहतर जिंदगी, मैं हमेशा मानती हूं, एक बेहतर भविष्य हर बच्चे का हक है और एक खूबसूरत जिंदगी हर इंसान का अधिकार। तो अगर बाकी लोग अच्छी जिंदगी जी सकते हैं, why not Sarita Jha? इस सपने के साथ मैं शुरू हुई थी और that's why आज मैं आपको समझा पा रही हूँ, why not you? अगर मैं जी सकती हूँ, आप क्यों नहीं, राइट? तो ORIFLAME is a land of opportunity. आपको डिसाइड करना है आपको क्या चाहिए यहाँ से। सो, आज मैं बातें करने आई हूँ कि क्यों ये तीन महीने, ये जो तीन महीने हैं, APRIL जो ऑलरेडी आधा बीत चुका है, सो, APRIL, MAY और JUNE, ये तीन महीने हमारे लिए क्यों इंपॉर्टेंट है। दोस्तों आ, मैं अब थोड़ा सा कुछ ग्राफ करके आपको बताऊंगी कि ये BUSINESS कैसे चलता है और क्या क्या चीजें होती हैं। सो जस्ट मैं व्हाइट बोर्ड का सहारा ले रही हूँ, मैं कोई प्रेजेंटेशन यहाँ पे नहीं दिखा रही आपको, बट कुछ ड्रॉ करके जरूर दिखाऊंगी कि ये BUSINESS चलता कैसे है। देखो, इस BUSINESS में सबसे पहले आ, हमें ड्रीम लिस्ट बनानी होती है कि हम क्या-क्या सपने देखते हैं, क्या पाना चाहते हैं LIFE में, राइट? एंड then then हमें ये जानना जरूरी होता है कि भाई अब इस BUSINESS को हम बिल्ड कैसे करें। तो इस BUSINESS को बिल्ड करने के लिए जो रॉ मटेरियल होता है ना, वो होते हैं लोग। ये लोगों का BUSINESS है, क्योंकि ये कंपनी आपको मौका देती है, कहती है कि बेहतरीन क्वालिटी के प्रोडक्ट्स हम आपको प्रोवाइड करेंगे, आपको ब्रांडिंग भी नहीं करनी, आपको इन्वेस्टमेंट भी नहीं करना है, आपको कोई होलसेल रिटेल भी नहीं करना, आपको पैकेजिंग भी नहीं करनी, आपको ट्रांसपोर्ट में भी नहीं पड़ना है। Then करना क्या है, BUSINESS कैसे होगा? ये BUSINESS चलता है शेयरिंग एंड रिकमेंडेशन से। क्या शेयर करेंगे? आप भी अगर अपनी दुकान बदलते हैं, आप भी अपनी जरूरत की चीजें अगर यहाँ से नहीं लेके ORIFLAME से लेते हैं, आपको भी एक मौका मिलता है जहां पे आप खूबसूरत दिखना हर किसी का सपना होता है। सो, आप खूबसूरत हो सकते हैं ORIFLAME की बेहतरीन प्रोडक्ट्स के साथ, ORIFLAME की बेहतरीन अपॉर्चुनिटी के साथ आप मंथली इनकम पा सकते हैं, अपने देश विदेश के घूमने के सपने को पूरा कर सकते हैं। ये अपॉर्चुनिटी हम हर किसी के साथ शेयर करते हैं।
ठीक है? अब देखो, हमारा काम है शेयर करना। अब जिसके साथ मैं शेयर कर रही हूँ, हो सकता है उसके पास इतना डेयर ना हो, तो जरूरी नहीं है कि जिसके साथ हम शेयर करेंगे वो सारे के सारे लोग इस अपॉर्चुनिटी के साथ जुड़ेंगे ही। तो ये मान के चलना है कि भाई जब हम 10 लोगों को ये अपॉर्चुनिटी शेयर करेंगे तो शायद 2 से 3 लोग हमारे साथ जुड़ेंगे और उसमें से शायद एक इंसान ही काम करेगा, राइट। तो अब देखो ये BUSINESS बनता कैसे है। जब हम लोगों की टीम बिल्ड करनी शुरू करते हैं और हर कोई जब अपनी शॉपिंग यहाँ से करता है तो हर किसी की छोटी छोटी शॉपिंग आपको एक बड़ा सा टर्नओवर जनरेट करके देती है। और जितना टर्नओवर आप कंपनी को देते हैं, क्योंकि कंपनी कहती है कि मुझे भी देखो, हर कंपनी BUSINESS के लिए आती है। अब ORIFLAME भी प्रोडक्ट्स बनाती है, लेकिन ORIFLAME अपने प्रोडक्ट बनाने के लिए, अपने प्रोडक्ट्स को मार्केट करने के लिए ऐश्वर्या रॉय का सहारा नहीं लेती, कटरीना कैफ का सहारा नहीं लेती, करीना कपूर का सहारा नहीं लेती। ये कहती है कि मैं नहीं चाहती कि ये पैसे करीना को जाएं, ये ये पैसे ऐश्वर्या को या माधुरी को जाएं। मैं चाहती हूं कि अगर एक साधारण इंसान मेरे साथ जुड़ता है और मेरे प्रोडक्ट को मार्केट करता है आपके थ्रू, जब माउथ एडवर्टाइजमेंट हम करते हैं, यानी कि शेयरिंग अपने फ्रेंड्स के साथ, रिलेटिव्स के साथ, जब हम इस BUSINESS को, जब इस प्रोडक्ट को हम शेयर करते हैं और उस तरीके से जब लोग हमारे साथ जुड़ते हैं, प्रोडक्ट खरीदना शुरू करते हैं, तो आपकी शेयरिंग से जितना BUSINESS मिलता है, आप जितने का BUSINESS मुझे दोगे, आपकी उस पूरी की पूरी शेयरिंग के ऊपर आपको मंथली इनकम मिलना शुरू हो जाता है। छोटी, जब आप कम लोगों की टीम बनाएंगे तो इनकम छोटी होगी, जैसे जैसे आप टीम बढ़ाते जाओगे वैसे वैसे आपकी इनकम बढ़ती जाएगी और जितना ग्रैंड BUSINESS आप करेंगे उतने ग्रैंड रिवॉर्ड्स आपको मिल सकते हैं। सो, इसके ऊपर ऑलरेडी मेरा एक वीडियो है, एक नहीं दो तीन वीडियोस हैं, अगर आप चाहें तो इसका लिंक मैं दे दूंगी, इसमें आप जरूर जाके उस वीडियो को देख लें कि कितने लोगों की टीम पे कितनी इनकम आती है। सो, इनकम तो बहुत सारी है यहाँ पे, बिगनिंग में आपकी इनकम शुरू होती है मिनिमम 200 पॉइंट से, लेकिन वाई APRIL MAY JUNE ये इंपॉर्टेंट क्यों है वो मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि ये तीन महीने क्यों खास है हमारे लिए। सो, देखो नॉर्मली देखा जाए तो आ, हमारा जो काम है, सपोज करो कि मैंने इस BUSINESS को ये ज्वाइन कराया, एक दो तीन चार पांच, पांच लोगों के साथ मैंने ये BUSINESS अपॉर्चुनिटी शेयर की। अब ये जो पांच लोग हैं, किसी ने खरीद लिया आपका 50 पॉइंट, किसी ने खरीद लिया 100 पॉइंट। अब ये जो मैं पॉइंट्स बता रही हूं ना, ये क्या है कि हर प्रोडक्ट की परचेजिंग पे आपको पॉइंट्स मिलते हैं, वो सारी चीजें आप वीडियो में देख सकते हो। किसी ने खरीद लिया मान लो पच्चीस पॉइंट का सामान, ठीक है, किसी ने खरीद लिया 200 पॉइंट का सामान और किसी ने बोला कि भाई आ, मुझे तो कुछ नहीं चाहिए, बस अपनी आईडी एक्टिवेट करूंगी। तो हर किसी की छोटी छोटी शॉपिंग आपका पूरा का पूरा टर्नओवर आपको जनरेट करके देती है, राइट। ऐसे BUSINESS बनता है। इस महीने कंपनी ने एक बहुत ही बेहतरीन ऑफर लॉन्च किया है जिसे हम कहते हैं ENTREPRENEUR BONUS. What is ENTREPRENEUR BONUS? ENTREPRENEUR BONUS कहता है कि आप अगर इस BUSINESS के साथ, अगर आप इस BUSINESS के साथ लोगों को रिक्रूट करते हैं और वो लोग अगर सौ सौ पॉइंट करते हैं, देखो हर किसी की शॉपिंग आपके साथ ऐड तो होती ही है, लेकिन उसके ऊपर आपको जो पैसा मिलता है वो मिलेगा ही मिलेगा। एडिशनल क्या है? एडिशनल आपको मिलता है ENTREPRENURE BONUS, और वो आपको तब मिलता है जब आप यहाँ पे देखें, लाइक मैं आपको बता रही हूं, सपोज करो कि आपने या आपने ज्वाइन कराया अपनी एक फ्रेंड को, ठीक है, एक फ्रेंड को ज्वाइन कराया और आपने ये दूसरी फ्रेंड को भी ज्वाइन करा दिया, दो लोगों को आपने ज्वाइन करा दिया। मेरी ड्राइंग अच्छी नहीं है, please don't mind, right. So अब देखो यहाँ पे आपने एक को ज्वाइन कराया, यहाँ पे एक दूसरे को ज्वाइन कराया, और अब ये जो दोनों लोग हैं आपके, ये क्या कर रहे हैं, इनको आपने समझाया कि आप कैसे कर सकते हैं हंड्रेड पॉइंट की शॉपिंग। देखो यहाँ पे जब आप शॉपिंग करते हो ना ORIFLAME के साथ, तो हर महीने शॉपिंग के आपके ऊपर आपको अलग-अलग बेनिफिट्स मिलते हैं, राइट। इस महीने की शॉपिंग पे क्या बेनिफिट है? इस महीने जब आप हंड्रेड पॉइंट करते हैं तो हंड्रेड पॉइंट के ऊपर अलग से गिफ्ट है, फिफ्टी पॉइंट्स के ऊपर दो प्रोडक्ट है जो आपको मिलते हैं, जस्ट सिक्स सेवन हंड्रेड के प्रोडक्ट्स है जो आपको मात्र वन नाइनटी नाइन रुपीज में मिलते हैं। और अगर आप हंड्रेड पॉइंट करते हो तो आपको ग्लोबली रिसोर्स किया हुआ वॉलेट, स्वीडन का वॉलेट है जो बहुत ही खूबसूरत वॉलेट है, वो आपको मिलता है मात्र I think two forty nine something या थ्री नाइनटी नाइन में आपको इंपोर्टेड वॉलेट लेने का मौका मिलता है। तो शॉपिंग के साथ आपको पर्सनल शॉपिंग जब आप करोगे तो उसके ऊपर आपको डिस्काउंट मिल रहा है। जब प्रोडक्ट आप खरीद रहे हो उसके ऊपर आपको एडिशनल चीजें, मतलब अच्छी से अच्छी महंगी चीजें आपको बहुत कम रेट में लेने का मौका मिल रहा है, डबल प्रॉफिट हो गया। ये ऑफर, अब ये जो ऑफर है, ये ऑफर जब हम अपने दो दोस्तों को दिलाते हैं, अपने मैंने दो लोगों के साथ इस BUSINESS को शेयर किया और ये दो लोग जब अपने अपने लिए सौ सौ पॉइंट की शॉपिंग करते हैं, अब ये जो दो लोग अपने अपने लिए सौ सौ पॉइंट की शॉपिंग कर रहे हैं तो इन्हें क्या मिल रहा है? इन्हें डिस्काउंट मिल रहा है, इनको BUSINESS शुरू करने का मौका मिल रहा है, और क्या मिल रहा है, इनको गिफ्ट्स लेने का मौका मिल रहा है। जब आप दो लोगों की मदद करते हैं ना, तो यहाँ पे आपको मिलता है एडिशनल जो बेनिफिट है, आपको यहाँ पे एक एक्स्ट्रा कैश अवार्ड मिलता है जिसे हम लोग कहते हैं ENTREPRENURE BONUS. दैट इज, ये होता है आपका फाइव हंड्रेड रुपीज का।
अब देखो, जब आप दो लोगों को ज्वाइन कराते हैं और आप भी अपना हंड्रेड पॉइंट करते हैं तो कुल मिला के तीन सौ पॉइंट हो गए। 300 पॉइंट पे जो आपको मंथली इनकम मिलती है वो तो मिलेगी ही मिलेगी, बट ये एडिशनल 500 का कैश अवार्ड मिलता है आपको दो लोगों पे। यानी जब दो लोगों को आप सौ सौ पॉइंट कराते हो तो एक पेयर बनता है, उस एक पेयर पे आपको मिलता है 500। अच्छी चीज ये है कि यहाँ पे कोई लिमिटेशन नहीं है। <coughs> दो की जगह अगर आपने यहाँ पे चार लोगों को ज्वाइन करा दिया, फॉर एग्जाम्पल कि आपने यहाँ पे और दो लोगों को ज्वाइन करा दिया, ठीक है। अब ये जब दो लोगों को आप और ज्वाइन कराते हो तो यहाँ पे क्या होता है, ये हो गया एक आदमी, अगेन हो गया ये दूसरा आदमी। अब क्या होगा, यहाँ पर भी इस ये करेगा कितना, ये कर रहा है आपका, ये भी कर रहा है हंड्रेड पॉइंट, एंड ये जो बंदा है दूसरा, इसको भी आपने करा दिया हंड्रेड पॉइंट। अब कितने लोग हो गए आपके नेटवर्क में, आपने दो पेयर कंप्लीट कर दिया, ठीक है। सौ, दो लोग जब सौ सौ करते हैं तो आपका हो जाता है एक पेयर कंप्लीट, जिसपे आपको 500 मिल रहा है। आपने यहाँ पे क्या किया, दो लोगों को ज्वाइन करा के अगेन दो नए लोगों को ज्वाइन कराया, यानी कुल मिला के चार लोगों को ORIFLAME के बेनिफिट्स आपने दिलाए, चार लोगों को एडिशनल गिफ्ट लेने का मौका दिया, दिलाया। तो इसके एवज में आपको अगेन मिलता है एक 500 का bonus, is that is again 500 rupees, ठीक है। तो अब आप देखें कि आपको जो मंथली इनकम मिल रही है वो तो मिल ही रही है, लेकिन एक्स्ट्रा क्या मिल रहा है आपको? एक्स्ट्रा जो आपको मिल रहा है वो मिल रहा है एक्स्ट्रा ये ENTREPRENURE BONUSE. देखो ये ENTREPRENURE BONUSE आपको मिला। अब आपकी टीम में चार लोग हो गए हैं और एक आप, यानी कि 500 पॉइंट्स हो गए। अब अगर 100 पॉइंट हम और कर लेते हैं तो क्या मिल जाता है हमें, हम 6% पे चले जाते हैं और हमें अलग से बारह तेरह सौ का अलग से इनकम मिलता है, एंड साथ ही साथ यहाँ पे आपको हजार रुपए का चेक भी मिल गया। तो देखा जाए प्लस गिफ्ट्स जो है वो सारी चीजें अगर हम ऐड करें तो बहुत आराम से यहाँ पे पांच हजार छह हजार की इनकम पहले महीने आपकी हो सकती है। लेकिन मैं गिफ्ट्स को ऐड नहीं कर रही, मैं सिर्फ कैश बता रही हूँ वाई इंपॉर्टेंट, क्योंकि देखो गिफ्ट तो हर महीने मिलते हैं आपको, ये मंथ क्यों एक्स्ट्रा है। अब, अब यहाँ पे देखने की चीज ये है कि मैंने अगर चार लोगों को ज्वाइन कराया और मुझे मंथली इनकम के अलावे, अपने लेवल पे इनकम के अलावे अगर मुझे हजार रुपए का एक्स्ट्रा बेनिफिट हुआ, तो भाई ये BUSINESS तो आपको ये कहता है कि आप जब जो बेनिफिट आप ले रहे हो यही बेनिफिट जब आप लोगों को दिलाओगे ना तो आपको बेनिफिट ज्यादा मिलता है। अब क्या हो रहा है, अब देखिए यहाँ पे आप, अब मैंने इनको समझाया और इनको भी मैंने बताया कि भाई देखो मुझे तो बोनस मिल ही रहा है, ENTREPRENEUR BONUS, why not you.
अब मैंने यहाँ पे इन दोनों लोगों को बोनस समझा दिया। अब क्या हो गया, यहाँ पर ये भी जो है, ये भी यहाँ पे करेंगे कितना, हंड्रेड पॉइंट, ठीक है। जस्ट एक चीज आप देखना कि ये कितना बढ़िया से काम करता है। अब यहाँ पे इन्होंने भी किया हंड्रेड पॉइंट और जो दूसरा बंदा है इसने भी कर लिया हंड्रेड पॉइंट, ठीक है। अब क्या हुआ, इनको भी मिल जाएंगे कितने, इनको भी मिल गया फाइव हंड्रेड का एक्स्ट्रा एंटरप्रेन्योर कैश अवार्ड, ठीक है। अब क्या सिर्फ इन्हीं से करवाना है? अब हम मैंने सपोज करो कि मैंने इनसे बात की, राइट। अब यहाँ पे आप देखो कि मैं यहाँ गई, यहाँ पे, और इनको भी समझाया कि भाई इतना अच्छा बोनस है, आप क्यों नहीं, आप भी अपनी कुछ लोगों से बात करो। और अब इन्होंने भी, जस्ट अ मोमेंट, मैं ये फर्स्ट टाइम यूज कर रही हूँ इसलिए थोड़ा सा आ, मुझे मेरी प्रैक्टिस कम है। तो अब आप देखें कि यहाँ पर भी क्या हो गया, अब ये यहाँ पे इस, इन्होंने एक को ज्वाइन कराया, यहाँ पे दूसरे को ज्वाइन कराया। अब ये लोग भी क्या करेंगे, अब ये भी यहाँ पे करेंगे आपका हंड्रेड BUSINESS पॉइंट। इन्होंने कर लिया हंड्रेड और यहाँ पे इन्होंने कर लिया हंड्रेड। अब क्या हो गया, अब इनको भी मिल जाएगा फाइव हंड्रेड का ENTREPRENURE BONUSE, ठीक है। अब देखो आपकी टीम में कितने लोग ENTREPRENURE BONUSE कमा रहे हैं, आप तो कमा ही रहे हो, साथ ही साथ कौन कमा रहा है, आपका ये वाला जो डाउनलाइन है ये भी ENTREPRENURE BONUSE कमा रहा है फाइव हंड्रेड। देखो ये जो है इसको भी आपने कमाना सिखा दिया, राइट। यहाँ पे इसको मिल गया ENTREPRENURE BONUSE और आपने यहाँ पर भी कमाना सिखा दिया और यहाँ पे इसको मिल गया ENTREPRENURE BONUSE. देखा जाए तो आपकी टीम में आप कमा रहे हो थाउजेंड रुपीज एक्स्ट्रा और आपके टीम में दो लोग कमा रहे हैं फाइव हंड्रेड फाइव हंड्रेड एक्स्ट्रा। अब अगर हम देखें तो हमारी टीम कितनी बड़ी हो गई। अब देखो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, आठ सौ पॉइंट्स हो गए हमारी टीम में, आठ सौ पॉइंट हो गए। एक मिनट, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, यस आठ सौ पॉइंट हो गए। अब अगर मैं कुछ लोगों को और हेल्प करूं जहां पे उनको मैं ENTREPRENURE BONUSE दिला पाऊं, तो आप देखोगे कि आपका, आप लोगों को जब प्रॉफिट दिला रहे हो ना, तो आपकी इनकम भी बढ़नी शुरू होती है, आपके लेवल भी बढ़ने शुरू हो जाते हैं। अब फॉर एग्जाम्पल कि भाई इनको मैं बोलूं कि आप और एक दो लोगों को ज्वाइन करा लो, और इन्होंने क्या किया, अपने दो फ्रेंड को और इन्होंने ज्वाइन करा लिया। अब क्या हो गया, यहाँ पे अगेन हंड्रेड मिल गए आपको, यहाँ पर भी आपको मिल गए अगेन हंड्रेड पॉइंट।
देखो किस तरीके से ये BUSINESS बढ़ रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो इनके कितने पॉइंट्स हो गए, 400 प्लस ये अपना किए हैं 100, 500, तो 500 पॉइंट्स ऑलरेडी इनके हो गए। तो अब हमें क्या करना है, अब हमें इनको पुश करना है, क्योंकि 500 पे तो इनका लेवल थ्री ही रह जाएगा ना। तो हमें क्या करना है, हमें इनको समझाना है कि आप किसी एक को और अगर ज्वाइन करा लेते हैं तो आपका क्या होता है, आपका लेवल बढ़ जाता है और आप सिक्स परसेंट पे पहुंच जाते हैं। अब देखिए यहाँ पे, अब ये जो बंदा है, अब यहाँ पे देखो आ, या अब यहाँ पे देखिए ये जो बंदा है आपके टीम में, ये इसका टोटल पॉइंट्स कितना हो गया, एक दो तीन चार पांच छह। यहाँ पे इसके जो पॉइंट्स हो गए टोटल, ये हो गया आपका 600 BUSINESS point. 600 BUSINESS point पे इनकी जो इनकम इनको मिलती है वो मिलती है तकरीबन 1300 की, 1300 की इनकी मंथली इनकम मिलती है। और अब इनको कैश अवार्ड कितना मिल गया है एक्स्ट्रा, पांच सौ, पांच सौ हजार, पांच सौ, पांच सौ हजार, सॉरी सॉरी पांच सौ, हाँ हजार प्लस तेरह सौ प्लस एक हजार प्लस एक हजार की इनको एडिशनल इनकम मिल गई, राइट। अब देखो, ठीक है, तो पहले महीने की जो इनकी कैश वाली इनकम है वो कितनी हो गई इनको, इनको मिल गई तेईस सौ रुपए का इमीडिएट कैश इनकम मिल गया। अब सोचो कि आज अगर ये सिक्स हुआ है तो क्या कल को ये अपने नेक्स्ट लेवल के लिए काम नहीं करेगा। अब इसको जब आपने सिक्स कराया, 600 पॉइंट यहाँ पे हो गए, सात आठ नौ दस ग्यारह बारह प्लस एक आप तेरह, आपके टोटल ग्रुप में जो ग्रुप बीपी हुआ that is कितना हो गया, थर्टीन हंड्रेड आपका हो गया group BP, thirteen hundred, sorry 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 thirteen, यहाँ पे तेरह सौ आपका ग्रुप बीपी हो गया, राइट। तेरह सौ ग्रुप बीपी पे आप पहुंच जाते हैं नाइन परसेंट पे, ठीक है। अब अगले महीने हम फिर इनके साथ काम करके, जैसे देखो अभी क्या है ऑफर क्या है, ये मैंने बताया आपको ENTREPRENURE BONUSE, यानी कि ये अनलिमिटेड है। आप जितने ज्यादा लोगों को ये बेनिफिट बताते हो, जितने ज्यादा लोगों के साथ आप ये बेनिफिट शेयर करोगे ना, तो उतना ज्यादा आपका टीम बढ़ता है, उतना ज्यादा आप ENTREPRENURE BONUSE ले सकते हो। सो, मैंने जो बताया आपको कि why this month is very important, because आपको मिल रहा है ENTREPRENURE BONUSE, और ये ENTREPRENURE BONUSE के थ्रू आप बहुत सारा कैश अवार्ड ले सकती हैं, एडिशनल कैश अवार्ड जो मिल रहा है ले सकती हैं और टीम को दिला सकती हैं। बट अगेन ये आपको मोटा मोटा समझ में आ गया टीम बढ़ती कैसी है। तो ये आप समझ गए टीम बढ़ती कैसी है। अब हम बात करेंगे कि ENTREPRENURE BONUSE हम जब लोगों को दिलाना शुरू करते हैं, मैंने आपको दिखाया ना पांच लोगों के साथ BUSINESS दिखाया। अब सेकेंड स्टेप में मैं आती हूं कि अब तीन महीने हैं हमारे पास, ENTREPRENURE BONUSE के साथ साथ लिंक क्या है, MANAGERS BONUSE, ठीक है। ENTREPRENURE BONUSE भी तीन महीने आपको लगातार मिल रहा है, तीन महीने के बाद ये नहीं मिलने वाला। MANAGER BONUS भी आपको तीन महीने मिलेगा, तीन महीने के बाद नहीं मिलेगा। तो अब क्या करना है, अगर हम ENTREPRENURE BONUSE को सही तरीके से इस्तेमाल करें, सही तरीके से ड्राइव करें, तो आप देखेंगे कि लोगों को जब आप ENTREPRENURE BONUSE दिलाते हैं, यानी कि एक बार फिर मैं आपको यहाँ पे ड्रॉ करके बताऊं, जब आप लोगों को, मान लो आपके पास पांच लोग थे, एक, दो, तीन, चार एंड एक, पांच, पांच लोगों की टीम है फॉर एग्जाम्पल। अब क्या है कि हम अब इनके साथ, इनको, इन सबके साथ हमने काम किया और इनके साथ भी हमने तकरीबन पांच पांच लोगों की टीम बनाई, ठीक है। अब देखो इन सबको मैंने क्या किया है, अब सबको समझाना है कि आपको क्या करना है, पांच लोगों की टीम बनानी है, ठीक है। अब देखो अगर पांच लोग, पांच पांच लोगों की टीम बनाते हैं तो आपके टीम में कितने लोग हो गए, पच्चीस लोग हो गए। अब ये सारे लोग अपने पांच पांच लोगों के साथ जब, अब सब लोग क्या कर रहे हैं, सब लोग हजार हजार रुपए का एडिशनल बेनिफिट हम दिला रहे हैं, हजार रुपए का इनको एक्स्ट्रा बोनस मिल रहा है और, और क्या मिल रहा है साथ में इनको, इनको मंथली इनकम मिल रही है, राइट। तो अब देखो ये जस्ट एक कैलकुलेशन के हिसाब से मैंने आपको दिखाया है कि जैसे पांच इनके हैं, पांच इनके हैं, ऐसे ही पांचों के हमें पांच पांच लोग लाने हैं और पांच पांच लोगों के साथ जब ये अपना हंड्रेड हंड्रेड पॉइंट करेंगे, जब ये अपना हंड्रेड हंड्रेड पॉइंट कर ले रहे हैं तो क्या हो जा रहा है, पांच लोग अगर आपका हंड्रेड, हंड्रेड हंड्रेड पॉइंट कर रहा है प्लस एक आप, तो यानी कि पूरे टीम में छह लोग हो गए। छह लोग मिलके जब करते हैं हंड्रेड पॉइंट्स, अब मैं इसको फिलहाल इरेज करती हूं और अब मैं कैलकुलेशन करके आपको बताती हूं। ये देखो कि सिक्स इंटू छह लोग, छह लोग, छह लोग, छह लोग अगर करते हैं आपका, जस्ट अ मिनट, सो सॉरी, सो, यहाँ पे आप देखें कि छह लोग जो हैं, छह लोग मिलके जब आपके साथ कर रहे हैं हंड्रेड हंड्रेड पॉइंट, आज फर्स्ट टाइम मैं यूज कर रही हूँ इसलिए मुझे नहीं हो रहा है। एनीवेज, छह लोग जब करते हैं यहाँ पे हंड्रेड पॉइंट तो आपके पूरे नेटवर्क में कितना हो जाता है? छह छह सौ करने वाले कितने लोग हो गए हमारे नेटवर्क में? छह छह सौ करने वाले हमारे नेटवर्क में लोग हो जाते हैं पांच। तो पांच लोग जब हमें छह छह सौ पॉइंट दे रहे हैं तो हमें क्या मिल जाता है? पांच लोग जब छह छह सौ पॉइंट देते हैं तो हमें कितना हो गया? छह पंचे तीस, यानी कि तीन हजार पॉइंट। तो बहुत ही आराम से जब आपके टीम में तीन हजार पॉइंट हो जाता है तो आप देखोगे कि आप पहुंच जाते हैं ट्वेल्व परसेंट पे। ठीक है, आप पहुंच जाते हैं ट्वेल्व परसेंट पे। और जब ट्वेल्व परसेंट पे आप पहुंचते हो तो आपको क्या, आप कहलाते हो ट्वेल्व परसेंट मैनेजर। जब ट्वेल्व परसेंट मैनेजर आप बनते हैं तो आपको क्या मिलता है? एडिशनल जो कैश अवार्ड मिलता है वो मिलता है फाइव थाउजेंड रुपीज का एडिशनल कैश अवार्ड लेने का मौका। सो, देखो, जब आप लोगों को ENTREPRENURE BONUSE दिला रहे हो अपनी टीम को तो आपको क्या मिल रहा है? आपको एडिशनल फाइव थाउजेंड अर्न करने का मौका। तो फॉर एग्जाम्पल कि आप अगर APRIL, सॉरी APRIL में अगर आप छह लोगों को, छह, पांच लोगों को, सॉरी APRIL में अगर आप पांच लोगों को सिक्स परसेंट पहुंचाते हैं, मेरा ऑलरेडी एक वीडियो है कि ट्वेल्व परसेंट मैनेजर कैसे बने, आप जरूर उस वीडियो को देख लेना। सो, पांच लोगों को अगर मैंने सिक्स परसेंट पहुंचाया तो मैं, मेरे टीम में हो गए three thousand BP, three thousand BP पे मैं बन जाती हूँ ट्वेल्व परसेंट मैनेजर। मैनेजर बनने पे जो मेरी मंथली इनकम होती है वो होती है approximately that is five thousand rupees, plus आपको मिलता है एडिशनल कैश अवार्ड, वो भी फाइव थाउजेंड रुपीज का। तो आप पहले ही महीने कमा सकते हैं दस हजार रुपए। ठीक है, ये हो गया अगर कोई ट्वेल्व बनता है। अगर कोई फिफ्टीन परसेंट मैनेजर बन जाता है ORIFLAME के साथ, अगर आप इंटर, अगर आप ऑलरेडी एक ट्वेल्व परसेंट हैं या नाइन परसेंट हैं और अगर आप फिफ्टीन परसेंट के लिए फाइट करते हैं, फिफ्टीन परसेंट के लिए कितने बीपी चाहिए होते हैं हमें? फिफ्टीन परसेंट के लिए हमें चाहिए होता है फोर थाउजेंड बीपी। जब आप चार हजार BUSINESS पॉइंट करते हैं ना तो आप पहुंचते हैं फिफ्टीन परसेंट के लेवल पे, राइट? फिफ्टीन परसेंट के लेवल पे आप पहुंचते हैं। यहां पर जो आपकी इनकम होती है वो तकरीबन दस से लेकर के आपका पंद्रह हजार तक, टेन टू फिफ्टीन थाउजेंड की आपकी इनकम हो जाती है। ठीक है, ये आपकी मंथली इनकम हो गई। एडिशनल कैश अवार्ड आपको क्या मिलता है? यहाँ पे आपको एडिशनल जो कैश अवार्ड मिलता है वो मिलता है दस हजार रुपए का।
ठीक है, तो 15% मैनेजर अगर आप बनते हैं तो उसके लिए कितने पॉइंट्स करने हैं, 4000, 4000 पॉइंट करके आप पहुंच गए 15% मैनेजर पे। यहाँ पे मंथली इनकम आपको 10 से 15,000 के बीच में मिल रही है एंड साथ ही साथ क्या मिल रहा है आपको, 10,000 का MANAGERS BONUSE। अब यही यही अगर हमारा लेवल 12-15 नहीं होकर के अगर हमारा लेवल हो जाता है 18%, फॉर एग्जाम्पल 18%। अब 18% के लिए हमें किस लेवल पे कितने पॉइंट्स चाहिए? 18% के लिए हमें चाहिए होता है 6600 पॉइंट, ठीक है। तो आपके जो 5 लोग थे उसमें से फॉर एग्जाम्पल आपने किसी 2 लोगों को दिला दिया ये MANAGER BONUSE, यानी कि अब मैं इसको यहाँ पे आपको समझाऊं, अगर आप हाईएस्ट बोनस लेना चाहते हैं तो फॉर एग्जाम्पल कि हमारे जो ये 5 लोग थे, 5 में से मैंने 2 को, 5 लोग हैं, अब यहाँ पे 2 लोगों को ये और ये, यहाँ पे हमने इनको करवा दिया कितना, 2400 पॉइंट, 2400 पॉइंट एंड अगेन दूसरा भी कितना हो जा रहा है, दूसरे को भी हमने करा दिया 2400 पॉइंट, राइट। अब देखो 2 निकल गए मेरे पास 12% मैनेजर, 2 लोगों को मैंने बना दिया क्या, 12% मैनेजर, ठीक है। 2 लोग 12% मैनेजर हो गए, तो अब देखो 4 4 2, यहाँ पे मिल गए आपको 4800 पॉइंट, ठीक है। अब मान लो कि ये लोग जो हैं, एक आदमी है आपका 9% पे, यहाँ पे मैं लेती हूँ, यहाँ पे आप लेके चलो कि ये कर रहा है आपका 1200 पॉइंट, यानी कि इसका लेवल क्या है, ये है आपका 9% पे, जस्ट मोमेंट, ये 9% पे है। यहाँ मान के चलते हैं ये है आपका 600 पॉइंट पर ही है, फॉर एग्जाम्पल ये भी क्या था, ये भी 600 पॉइंट है, ये भी है 600 पॉइंट पे, एंड आप अपना करते हो 100 200 जो भी करते हो। अब यहाँ पे पॉइंट्स कैलकुलेट करते हैं हम लोग, तो ये हो गया 4800, 900, 1000, यानी कि 5000 प्लस एक 6000, 6000 प्लस 1200 यानी कि 7200 प्लस आपका यानी कि सात हजार तेरह पॉइंट, सात हजार पॉइंट, आपके पूरे सात हजार तेरह, जस्ट मोमेंट, चार आठ कितना हो गया, दो दो चार, चार हजार आठ सौ, नौ सौ, दस सौ, यानी कि पांच सौ, ये हो गया आपका बारह, पाँच, छह, छह हजार।
यस, सात हजार पॉइंट आपके पूरे नेटवर्क में यहाँ पे हो गए, ठीक है। अब अगर मैं ग्रुप पॉइंट्स की बात करूं तो आपका जो टोटल ग्रुप पॉइंट हुआ वो कितना हो गया, seven thousand plus business point. अब किस लेवल पे पहुंच गए हम लोग यहाँ पर? यहाँ पर जो हमारा लेवल है that is eighteen percent. हमने 18% का लेवल ले लिया, बट अब आप यहाँ पे गौर करें कि 18% हुआ कब? आप अकेले इस BUSINESS में कभी भी ग्रो नहीं कर पाएंगे। तो जो आप सीख रहे हो वो चीजें आपको अपने लोगों को सिखानी है, लोगों को डेवलप करना है। सो आप 18 तभी पहुंचेंगे जब आपके नीचे आप किसी दो को 12 करवा रहे हो। दो लोग आपके नीचे 12% है, दो लोग 6% है और एक बंदा 9% पे है। तो जब आपके नीचे लोगों को छोटे-छोटे पैसे आप दिला रहे हो, जब आप अपने नीचे भी लोगों को कैश अवार्ड दिला रहे हो, छोटा-छोटा कैश अवार्ड, तो आपको क्या मिलता है, बड़ा कैश अवार्ड, ठीक है। तो अब ये देखना है कि जब आप 18% होते हो तो यहाँ पे जो आपकी मंथली इनकम होती है ना, मंथली इनकम यहाँ पे होती है आपकी twenty two twenty five thousand rupees. ये आपको क्या होता है, ये आपकी मंथली इनकम होती है। इसके साथ साथ आपको जो कैश अवार्ड मिलता है वो मिलता है पंद्रह हजार रुपए। पंद्रह हजार रुपए का आपको MANAGERS BONUSE मिल जाता है। तो आप सोचें कि जब अब देखो इस BUSINESS में मैं शुरू से बोल रही थी कि आपको तो कुछ लगाना नहीं है, आपने कोई बड़ी इन्वेस्टमेंट नहीं करी है, कोई दुकान नहीं खोली है, कोई नाइन्टी नाइन टू फाइव की जॉब आप नहीं कर रही हैं, आपको बच्चों को छोड़ के कहीं नहीं जाना है, मतलब कोई पेन नहीं है। ये काम आप जूम पे कर सकती हैं, ये काम आप अपने फोन पे कर सकती हैं, ठीक है। और भी मैं इसके बाद एक और वीडियो मैं आपको देने वाली हूँ जहां मैं बताऊंगी कि कैसे एक क्लिक से आप अपने प्रोडक्ट्स को निकाल सकती हैं, कैसे करके हम लोग काम कर सकते हैं, वो मैं बताऊंगी आपको, राइट। तो अब सोचो कि सिर्फ शेयरिंग एंड रिकमेंडेशन करके आप इन तीन महीनों को अगर ढंग से इस्तेमाल करें तो आप क्या-क्या कैश अवार्ड ले सकते हो। 12% मैनेजर बन के आप ले सकते हैं 5000 का कैश अवार्ड, 15% मैनेजर बन के आप ले सकते हैं 10,000 का कैश अवार्ड, और अगर आप 18% मैनेजर हो जाते हैं तो आप ले सकते हैं 15,000 का सिर्फ कैश अवार्ड, मंथली इनकम और बाकी सारे बेनिफिट्स जो हैं वो एडिशनल हैं। तो that's why ये तीन महीने बहुत इंपॉर्टेंट हैं। और अब मैं बोलना चाहूंगी, अगर आपकी टीम में, अगर आप खुद ही मान लो कि आप खुद ही हैं जो ऑलरेडी एक 9% हैं या 12% मैनेजर हैं, तो ये जो तीन महीने हैं ना, ये आपको एक पुश दे सकते हैं सीनियर मैनेजर बनने के लिए, ठीक है। जैसे ही आप तीन महीने के अंदर सीनियर मैनेजर हो जाते हो, क्योंकि देखो आप तभी पुश होगे जब आप नीचे वालों को पुश करोगे। कहते हैं ना कि वो थ्रस्टी क्रो वाली कहानी हम सबने सुनी है कि पानी बहुत नीचे है, पानी कैसे पिएंगे उसको, वो, वो पानी कैसे पीता। तो पानी ऊपर लाने के लिए उसने क्या किया, कंकड़ डाला। हमारा BUSINESS भी ऐसे ही है, अगर आप ऊपर होना चाहते हो तो आपको लोगों को इनकम दिलानी पड़ेगी। नीचे से जितने लोगों को आप इनकम दिलाएंगे वैसे धीरे धीरे आपकी इनकम बढ़ती जाती है और फिर आप बढ़िया पैसा ले सकते हैं यहाँ से, ठीक है। तो अब सोचिए कि लोगों को, किसी को 12 कीजिए, 12 के लिए काम कीजिए, 15 के लिए काम कीजिए, 18 के लिए काम कीजिए, सीनियर मैनेजर बनिए। और सबसे अच्छी बात है कि अगर आप इस साल सीनियर मैनेजर बनती हैं तो आपको मौका मिलता है बैंकॉक ट्रिप क्वालिफाई करने का। और ये जो तीन महीने हैं ना, ये तीन महीने आई होप ये चीजें क्लियर हो गई होंगी। अगर कुछ सवाल रहे आपके तो आप डेफिनेटली मुझसे बातें कर सकते हैं, अगर कोई भी तरीके का सवाल हो आप, आपका। लेकिन मैं ये कहना चाहूंगी कि इस तीन महीने का इस्तेमाल, सही तरीके से इस्तेमाल अगर हम लोगों ने कर लिया तो इस तीन महीने में आपकी जिंदगी कंप्लीटली शिफ्ट हो सकती है, ट्रांसफॉर्म हो सकती है आपकी LIFE. आपकी LIFE तभी ट्रांसफॉर्म होगी जब आप लोगों की मदद करेंगे। लोगों की मदद करने के लिए क्या होगा, आपको उनके साथ एफर्ट डालना पड़ेगा, उनको BUSINESS सिखाना पड़ेगा, उनको ट्रेनिंग्स अटेंड करवानी पड़ेगी, वीडियोस अटेंड कर सुनाने पड़ेंगे, सो that, क्योंकि देखो ये तो स्किल से चलने का BUSINESS है ना, तो जितना ज्यादा स्किल आप सीखोगे उतना ज्यादा बेहतर हो पाओगे, राइट। तो यहाँ जब भी आप ज्वाइन करते हो, हम नहीं पूछते आपने एमबीए किया है या नहीं, आपने प्रायर कभी BUSINESS किया है या नहीं, आप इंग्लिश बोलती हैं या नहीं, क्या आपको बात करना आता है कि नहीं, because वो सारी चीजें हम आपको यहाँ पे सिखाते हैं, ठीक है। तो अब इस तीन महीने को अगर आप फोकस करके चलते हो तो तीन महीने के अंदर आपको करना क्या है। सीनियर मैनेजर बनने के लिए अगर मैं आपसे यहाँ पे बात करूं तो एक सिक्स परसेंट बनने के लिए हमें कितने लोगों की जरूरत पड़ती है। अगर आप एक सिक्स परसेंटर होना चाहते हैं तो आपको तकरीबन तेरह से पंद्रह लोग चाहिए होते हैं सिक्स परसेंट के लिए, क्योंकि हर बंदा जो जुड़ता है आपके साथ वो ऑर्डर डालेगा ये जरूरी नहीं है। तो अगर बारह लोगों से हमें छह सौ पॉइंट चाहिए तो बारह में से कोई हो सकता है पच्चीस पॉइंट का ऑर्डर डाले, कोई पचास करे, कोई सौ कर सकता है, कोई डेढ़ सौ कर सकता है, नोबडी नोज। तो that's why हमारे पास जब दस बारह लोग रहेंगे तब तो हम एक्सपेक्ट करेंगे कि हाँ चलो ये मेरा हो जाएगा। नाइन परसेंट के लिए हमें तकरीबन तीस लोगों की जरूरत पड़ती है। जब तीस लोग हमारे टीम में रहेंगे तो हम नाइन परसेंट हो सकते हैं। ट्वेल्व परसेंट बनने के लिए हमें तकरीबन पचास लोगों की जरूरत पड़ती है, चालीस से पचास मान के चले हम। फिफ्टीन परसेंट बनने के लिए हमें पचास पचास से लेकर अस्सी के बीच में लोगों की जरूरत पड़ती है। एटीन परसेंट बनने के लिए हमें तकरीबन सौ, सवा सौ लोगों की जरूरत पड़ती है, सौ, एक सौ बीस लोगों की जरूरत। और अगर आप सीनियर मैनेजर होना चाहते हैं जहां पे आपकी इनकम फोर्टी फाइव थाउजेंड प्लस हो जाती है तो आपको, और इन बिटवीन आप बहुत सारे कैश अवार्ड भी ले चुके होते हो, तो सीनियर मैनेजर बनने के लिए हमें कितने लोगों की जरूरत पड़ती है? सीनियर मैनेजर बनने के लिए हमें हमारे ग्रुप में कम से कम 200 लोगों की जरूरत पड़ती है। अब ये 200 लोग अकेले नहीं लाने आपको। अक्सर हम सोचते हैं बाप रे 200 लोग, ये 200 लोग अकेले नहीं लाने। 200 लोग लाने के लिए आपको क्या करना होगा, पांच ऐसे लोगों को ढूंढना होगा जो सीरियस हैं, पाँच ऐसे लोग जो अपनी जिंदगी को बदलना चाहते हैं, पाँच ऐसे लोग जो अपनी जिंदगी से कुछ पाना चाहते हैं, जिनके कुछ सपने हैं। हर कोई आपके साथ काम नहीं करेगा और हर कोई सपना नहीं, हर किसी का सपना नहीं होता। तो अगर हमें अपना सपना पूरा करना है तो हमें क्या करना होगा, ऐसे लोगों को ढूंढना पड़ेगा जो सपने देखते हैं और उनके सपनों को पूरे करने में उनकी जब हम हेल्प करेंगे तो आपके बड़े-बड़े सपने पूरे होंगे। लोगों के छोटे-छोटे सपनों को पूरा करो, अपने बड़े, जब आप लोगों के छोटे-छोटे सपनों को पूरा करोगे ना तो आपके बड़े-बड़े सपने ऑटोमेटिक पूरे होंगे। इसके ऊपर भी हमारा एक वीडियो है कि लोगों को हजार कमाना सिखाएँ और खुद बन जाएँ लखपति, ठीक है। तो बहुत खूबसूरत BUSINESS है, समझे इस चीज को। और जब आप सीनियर मैनेजर होते हो, जब 200 लोगों की टीम हो जाती है तो आप सीनियर मैनेजर कहलाते हैं। दस हजार BUSINESS पॉइंट आपके टीम में होना चाहिए। सीनियर मैनेजर बनने के बाद आप इन बिटवीन कैश अवार्ड तो ले ही चुके होते हैं। एक महीने जब आप सीनियर मैनेजर होते हैं, फॉर एग्जाम्पल अगर आप बैंकॉक जाना चाहते हैं तो बाय अक्टूबर अगर आप सीनियर मैनेजर होते हैं तो आपको दो मंथ मेंटेनेंस चाहिए। एक महीने मान लो आप, आपने अक्टूबर में अपना क्वालिफाई किया सीनियर मैनेजर, दस हजार पॉइंट आपने किया, नवंबर और दिसंबर आपको मेंटेन करना है तो आप क्वालिफाई हो जाते हैं बैंकॉक के लिए। साथ ही साथ हर बार जैसे आप जब सीनियर मैनेजर के लेवल को जब हम छह महीने मेंटेन करते हैं तो हम कहलाते हैं डायरेक्टर। लेकिन अभी चल रहा है फास्ट ट्रैक प्रोग्राम जिसके तहत तीन महीने में ही आपको टाइटल मिल जाता है एंड कैश अवार्ड भी आपको 150% कैश अवार्ड मिल रहा है। सो नॉर्मली जब आप डायरेक्टर बनते हैं तो कैश अवार्ड मिलता है फिफ्टी थाउजेंड रुपीज का, लेकिन अगर आप इन बिटवीन दो हज़ार बाईस के अंदर सीनियर मैनेजर बनते हैं तो कैश अवार्ड भी आपको मिलता है पचहत्तर हजार रुपए का, जिसका कि आधा आपको मिल जाएगा जैसे ही आप तीन महीने कंप्लीट करोगे, और जब और तीन महीने कंप्लीट करोगे तो रेस्ट पचहत्तर का जो बाकी बचा हुआ है वो भी आपको मिल जाता है। सो देखो, इसलिए मैं बार बार कहती हूँ कि हमारे लिए अप्रैल, मई, जून बहुत इंपॉर्टेंट है। ये वो समय है। अब देखो यहाँ पे आपका चल रहा है स्पॉन्सर बेनिफिट भी चल रहा है। अगर हम दो लोगों को ज्वाइन कराते हैं, दो लोगों की ज्वाइनिंग पे स्लिंग बैग है, चार लोगों की ज्वाइनिंग पे sling bag plus backpack है, तो बहुत खूबसूरत स्पॉन्सर बेनिफिट भी चल रहा है। स्पॉन्सर बेनिफिट है, फिर आपका ENTREPRENURE BONUSE है, फिर MANAGER BONUSE है, और ये सारी चीजें मिलके किस चीज को ड्राइव कर रही हैं? सारी चीजें मिलके ड्राइव कर रही है बैंकॉक को, सो that आप बैंकॉक क्वालिफाई करें। क्यों मैंने बोला ये तीन महीने इतने इंपॉर्टेंट क्यों है आपके लिए? बिकॉज जब आप बैंकॉक क्वालिफाई करते हो, एक बार जब आपके अकाउंट में चालीस से पचास हजार रुपए आने शुरू हो जाते हैं, आपके घर में आपकी इज्जत बढ़ जाती है, सोसाइटी में आपकी इज्जत बढ़ जाती है, आपका खुद के ऊपर कॉन्फिडेंस लेवल हाई हो जाता है और आप भी एक सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर बन जाते हैं। और जब आप SUCCESS का मंत्र सीख जाते हैं तो आपके लिए BUSINESS करना बहुत आसान हो जाता है, और तब आपके हाथ में एक ऐसी चाबी आती है जिससे आप लोगों की जिंदगियों को भी बदल सकती हैं। दैट्स वाई मैं हमेशा कहती हूँ, मैं आ, काफी हर ट्रेनिंग और मीटिंग में कहती हूँ कि तीन महीने का इस्तेमाल सही तरीके से करें। तीन महीने को सही तरीके से अगर आपने यूज कर लिया, ये आपकी जिंदगी का एक टर्निंग पॉइंट हो सकता है, आपकी जिंदगी को एक अलग दिशा दे सकता है। एंड मैं हमेशा बिलीव करती हूँ कि जिंदगी जो है वो जरूरतें पूरी करने वाली नहीं होनी चाहिए, जिंदगी वो जहां पे हमारी चाहतें पूरी हो। सो, जिंदगी चाहतों वाली या जिंदगी जरूरतों वाली, this is your choice. So मेरे तरफ से इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो समझ आया होगा, चीजें क्लियर हुई होगी। लेकिन अगर चीजें क्लियर नहीं हुई हैं तो डेफिनेटली आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा नंबर है seven nine triple seven three four six nine zero. So आप मुझे कांटेक्ट करके पूछ सकते हैं। अगर कोई भी मैं आपके किसी काम आ सकूं, I am grateful. So thank you so much. और अगर आपने मेरे इस यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करें, सो दैट तरह तरह के वीडियोस जो मैं लाती हूँ वो आपको मिल सके और आपकी मदद हो सके। So thank you so much friend, have a rocking 2022। 2022 में अपने सपनों को जरूर पूरा करें। एक बेहतर जिंदगी आपका भविष्य, एक बेहतर जिंदगी आपका हक बनता है और एक बेहतर भविष्य बच्चों को देना उनका अधिकार है, right? So thank you so much and all the very best. Thank you.